Hey welcome YouTube, I am Aniket and you are watching vet study. तो आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ translation process को, और ये हमारी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। इससे पहले मैंने दो इंपॉर्टेंट प्रोसेस को और डिस्कस करा है, जो कि है हमारी रेप्लिकेशन एंड ट्रांसक्रिप्शन। रेप्लिकेशन के अंदर हमने डीएनए से डीएनए को बनाया था। ट्रांसक्रिप्शन के अंदर हमने देखा कि एक डीएनए से आरएनए कैसे बनता है, और translation के अंदर हम देखेंगे कि आरएनए से प्रोटीन का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो translation एक्चुअल में वर्ड का मतलब क्या है? नॉर्मली अगर हम बात करें तो translation का मतलब होता है किसी भी एक लैंग्वेज से आप उसे दूसरी लैंग्वेज में उसका मतलब समझें, उसका मीनिंग समझें। ठीक है, तो क्या एक्चुअल में यहाँ पर भी ऐसा कुछ हो रहा है कि हम एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में कुछ समझ रहे हैं? हाँ, यहाँ पर भी एक्चुअल में ऐसा ही कुछ हो रहा है। देखिए, बायोलॉजी के अंदर translation का मतलब कैसे सिमिलर है। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भी लैंग्वेज, कोई भी लैंग्वेज कंप्लीट नहीं हो सकती बिना अल्फ़ाबेट्स के, बिना वर्ड्स के। तो डीएनए की भी एक खुद की लैंग्वेज है जिसके अल्फ़ाबेट्स हैं हमारे न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस। ठीक है, और डीएनए ने अपनी वो लैंग्वेज किसे सिखा दी? एमआरएनए को सिखा दी। ठीक है, तो एमआरएनए भी क्या है? न्यूक्लियोटाइड का एक सीक्वेंस है। बट अब आपको उसे ट्रांसलेट करना है। अब आपको क्या बनाना है? अमाइनो एसिड की चेन बनानी है, अमाइनो एसिड का आपको पॉलीमर बनाना है। तो आपको एक न्यूक्लियोटाइड के पॉलीमर से एक अमाइनो एसिड का पॉलीमर बनाना है, मतलब कि आपको एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में जाना है। तो इसका मतलब आपको क्या करना पड़ेगा? इसका मतलब आपको translation करना पड़ेगा। तो एक्चुअल में जो वर्ड है translation, ये यहाँ से आया। इसके बाद अब इस पूरी प्रोसेस के अंदर एक्चुअल में होता क्या है, क्या रिक्वायरमेंट होती हैं और कैसे एक्चुअल में प्रोसेस प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स के अंदर होती है, वो हम आगे डिस्कस। तो कुछ भी बनाने से पहले हमारी कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं। तो देखते हैं कि प्रोटीन को बनाने के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। तो रिक्वायरमेंट नंबर 1 है हमारी mRNA, दूसरा है हमारा tRNA की ज़रूरत पड़ेगी, तीसरी ribosomes, amino acid, amino acyl tRNA synthetase जो कि एक एंजाइम है, ATP, GTP, protein factors and कुछ एंजाइम्स। ठीक है, तो ये हमारी रिक्वायरमेंट्स हो गई। इसके बाद अगर मैं बात करूं स्टेप्स की, तो translation के अंदर तो हमारे तीन ही स्टेप्स आते हैं जो कि हमारे हैं इनिशिएशन, इलोंगेशन और टर्मिनेशन। बट translation process से पहले हमारे कुछ स्टेप्स होते हैं जो कि translation के लिए ज़रूरी होते हैं। वो हैं हमारे activation of amino acid and loading of tRNA। और translation के अंदर जो हमारा इनिशिएशन स्टेप होगा उसके अंदर हमारे कुछ फैक्टर्स ज़रूरी होते हैं उस प्रोसेस को इनिशिएट करने के लिए, उन्हें हम बोलते हैं initiator factor, initiation factor. Prokaryotes के अंदर ये हमारे 3 होते हैं, इनिशिएशन फैक्टर 1, 2, 3, और यूकैरियोट्स के अंदर हमारे ये 10 होते हैं, IF1 से लेकर 10 तक। ठीक है, ऐसे ही इलोंगेशन के कुछ फैक्टर्स हैं और टर्मिनेशन के अंदर भी फैक्टर हैं। टर्मिनेशन के अंदर हमारा रिलीज फैक्टर होते हैं, ठीक है, RF factor, और ये आपकी NCERT के अंदर भी गिवन है। तो देखते हैं स्टेप बाय स्टेप कैसे ये सारी प्रोसेस होती है। देखते हैं अपना सबसे पहला स्टेप प्रोसेस के अंदर, जो कि है हमारा एक्टिवेशन ऑफ अमाइनो एसिड। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे 20 different type of amino acid हैं जो कि हमारे पार्टिसिपेट करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस के अंदर। तो हमारे जो अमाइनो एसिड हैं वो हमारे रिएक्ट करते हैं ATP के साथ। ATP के साथ रिएक्ट करने पर हमारे जो दो फॉस्फेट हैं वो अलग हो जाते हैं और एक AMP हमारा अमाइनो एसिड के साथ जुड़ जाता है। अब मैं आपको बता दूं कि ATP की फुल फॉर्म होती है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, मतलब कि 3 फॉस्फेट ग्रुप यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, बट जो दो फॉस्फेट ग्रुप हैं वो निकल जाते हैं और सिर्फ एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट हमारा यहाँ पर बचता है। तो यहाँ पर इस काम को करवाने वाला एक एंजाइम होता है जो कि है अमाइनो असाइल tRNA synthetase, जो कि इस काम को कैटलाइज करता है। ठीक है, और ये जो कॉम्प्लेक्स यहाँ पर बना, इस कॉम्प्लेक्स को हम बोलते हैं amino acyl AMP enzyme complex. ठीक है, जिसे हम एक्टिवेटेड अमाइनो एसिड भी बोलते हैं। तो इस रिएक्शन को कैटलाइज तो करा अमाइनो असाइल tRNA synthetase ने और amino acyl AMP enzyme complex हमारा फॉर्म हो गया। हमारे 20 डिफरेंट अमाइनो एसिड के लिए 20 different amino acyl tRNA synthetase enzyme होते हैं। ठीक है, इसके बाद हमारा स्टेप आता है चार्जिंग या फिर लोडिंग या फिर अमाइनो असाइलेशन भी बोलते हैं ऑफ tRNA। इस प्रोसेस के अंदर क्या होता है कि जो हमारा यहाँ पर एंजाइम के साथ जो हमारा अमाइनो एसिड अटैच था, जो हमारा एक्टिवेटेड अमाइनो एसिड था, वो हमारा tRNA के DHU loop से अटैच होता है और फिर इस अमाइनो एसिड से हमारा जो AMP attach था वो भी अलग हो जाता है और एंजाइम भी अलग हो जाता है, और ये हमारा amino acid 3- end of the tRNA पर चला जाता है, जिसे हम एक्सेप्टर आर्म भी बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारा tRNA है वो चार्ज हो जाता है। तो देखते हैं कि translation process में इनिशिएशन कैसे होगा। तो इनिशिएशन के अंदर हमारी कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं और इस स्टेप के अंदर जो हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं वो हैं 30S और 50S सब यूनिट जो राइबोसोम की है, फिर GTP, magnesium ion, charge tRNA, mRNA और कुछ इनिशिएशन फैक्टर्स। ठीक है, यहाँ पर जो इनिशिएशन फैक्टर हैं वो हमारे स्पेसिफिक प्रोटीन है और कुछ नहीं है। ठीक है, मैं प्रोकैरियोट्स की यहाँ पर बात कर रहा हूँ।
और यहाँ पर प्रोकैरियोट्स के अंदर हमारे तीन इनिशिएशन फैक्टर्स होते हैं जो कि हमारे IF1, IF2 और IF3 होते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो GTP और इनिशिएशन फैक्टर हैं वो प्रमोट करते हैं इनिशिएशन प्रोसेस को एक्चुअल में। अब यहाँ पर देखिए क्या होगा कि जो mRNA है उस पर हमारा एक स्पेशल टाइप का सीक्वेंस प्रेजेंट होता है जिसे हम बोलते हैं शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस, जो कि हमारा mRNA के ऊपर प्रेजेंट होता है, ठीक है। वो शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस का अपोजिट, ये 8 नाइट्रोजनस बेस का होता है, ठीक है। इसका अपोजिट हमारा एंटी शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस हमारा प्रेजेंट होता है। अब राइबोसोम की जो स्मॉलर सब यूनिट है उसके अंदर हमारा 16S rRNA है, ठीक है। तो उस 16S rRNA पर हमारा anti Shine Dalgarno sequence present होता है, ठीक है। और इसी एंटी शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस जो कि हमारा इस rRNA पर है और शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस जो कि हमारा mRNA पर है, ठीक है। इन दोनों की मदद से ही हमारा जो mRNA है वो रिकॉग्नाइज कर लेता है smaller sub unit of the ribosome को, ठीक है। बट अगर मैं बात करूं यूकैरियोट्स की, तो यूकैरियोट्स के अंदर जो हमारी स्मॉलर सब यूनिट है उसे रिकॉग्नाइज करता है mRNA ribosome की बाय the 7 mg cap, ठीक है। जो 7 mg cap होती है उससे रिकॉग्नाइज करता है, ठीक है। तो एक्चुअल में 7 mg cap का भी कोई कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस उसके पास होना चाहिए। तो जो 18S rRNA है, ठीक है, वो स्मॉलर सब यूनिट के अंदर प्रेजेंट होता है। तो स्मॉलर सब यूनिट के अंदर जो 16S rRNA है उसके पास कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस होता है 7 mg cap का, ठीक है। तो इसलिए वो उसे रिकॉग्नाइज कर लेता है। अगर आपको ये चीज़ थोड़ी सी डिफिकल्ट लगी हो तो जो बोर्ड्स के स्टूडेंट है वो इस चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं। तो इन दोनों सीक्वेंस की वजह से ये mRNA और जो हमारे राइबोसोम है वो हमारा अटैच हो जाती है स्मॉलर यूनिट, और यहाँ पर एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है जिसे हम बोलते हैं 30S mRNA complex. अब उसके बाद क्या होता है कि ये जो 30S mRNA complex है ये रिएक्ट करता है फॉर्माइल मिथ्योनाइल tRNA complex के साथ, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्माइल मिथ्योनाइल tRNA complex है और ये हमारा 30S वाला था। ये दोनों रिएक्ट करते हैं और फिर हमारा बनता है 30S mRNA formyl methionyl tRNA complex, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर फिर हमारा एक GTP की भी ज़रूरत पड़ती है। ये यहाँ पर मैं डिटेल डिस्कशन कर रहा हूँ, ठीक है। NCERT के अंदर इतना सब कुछ नहीं दे रखा है, बट यहाँ पर मैं डिटेल में बात कर रहा हूँ इन चीज़ों। तो अब हमारी लार्जर सब यूनिट राइबोसोम की है वो आती है, जो कि हमारी है 50S सब यूनिट, वो आती है और यहाँ पर अटैच हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर tRNA से अटैच होने के बाद ये हमारा कंप्लीट 70S ribosome बना लेती है।
जो हमारी लार्जर सब यूनिट है इसके अंदर हमारी तीन साइट्स प्रेजेंट होती हैं, ये इसे आप एप से याद रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ए का मतलब है अमाइनो असाइल साइट, पी का मतलब है पेप्टाइडल साइट और ई का मतलब है एग्जिट साइट। मैं भी बताऊंगा हर साइट पर कहाँ पर क्या प्रोसेस होती है। तो ये लार्जर सब यूनिट आई और यहाँ पर ये अटैच हो गई। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो स्टार्टिंग कोडोन है mRNA का, जो कि AUG है, ठीक है, वो हमारा P site पर जो राइबोसोम है उस पर ये हमारा प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो जो हमारा स्टार्टिंग जो tRNA है, जो कि फॉर्माइल मिथियोनिन अमाइनो एसिड के साथ इस पर आ रहा है, वो हमारा अटैच होता है P site पे, ठीक है। उसके बाद जो हमारा कोडोन आता है mRNA का, वो हमारा A site के पास होता है, ठीक है। तो जो हमारा नेक्स्ट tRNA आएगा अगले अमाइनो एसिड को लेकर के, वो हमारा कहाँ आकर अटैच होगा, A site पे हमारा अटैच होगा। तो इनिशिएशन प्रोसेस के अंदर A site तो हमारी खाली ही रहती है, क्योंकि इनिशिएशन तो P site पे जब F methionine formyl methionine से अटैच हो जाएगा तभी हमारा इनिशिएशन हो जाएगा। तो चलते हैं, अब देखते हैं इलोंगेशन के अंदर क्या होता है,
ठीक है। तो अब हमारा स्टेप आता है इलोंगेशन। इलोंगेशन के अंदर हमें क्या है कि अब tRNA और आएंगे और अब एक्चुअल में प्रोटीन का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि अब चैन बढ़ेगी पॉलीपेप्टाइड की। तो देखते हैं इसके अंदर एक्चुअल में होता क्या है। तो सबसे पहले इलोंगेशन के अंदर स्टेप आता है, वो है entry of the tRNA। Entry of tRNA के अंदर क्या है कि हमारा जो ए साइट है, ठीक है, इस ए साइट के ऊपर हमारा एक tRNA आएगा और यहाँ पर एक GTP का यूज़ होगा। इन चीज़ों को याद रखना कि कहाँ पर कोई भी GTP use हो रहा है, ठीक है, क्योंकि मैं लास्ट में एनर्जेटिक्स बताऊंगा, उसके अंदर मैं बताऊंगा कहाँ पर यूज़ हुआ था GTP का। तो यहाँ पर ए साइट पे हमारा अगला tRNA आ गया और इस स्टेप को हमने बोला एंट्री ऑफ tRNA। इसके बाद एक्चुअल में क्या होगा कि पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। अब amino acid means amino group present होगा और एसिडिक ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है, तो एक के अमाइनो ग्रुप के साथ और दूसरे के एसिडिक ग्रुप के साथ बॉन्ड बन जाएगा, जिसे हम बोलेंगे पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है, और वाटर मॉलिक्यूल हमारे यहाँ से बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पर पेप्टाइड बॉन्ड जो बना, ये किसने बनवाया, बनवाया हमारा पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एंजाइम ने, और जो कि हमारा राइबोजाइम है, मतलब RNA जब खुद एक्ट करने लगे एंजाइम की तरह तो वो राइबोजाइम हो जाता है, ठीक है। और इसके बाद हम देखते हैं थर्ड स्टेप जो कि इलोंगेशन के अंदर ही है, वो है हमारा ट्रांसलोकेशन ऑफ the ribosome, ठीक है। एक्चुअल में जब हमारा यहाँ पे ये पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया, उसके बाद ये जो पी साइट पर था tRNA उसका अमाइनो एसिड ऊपर चला जाएगा, पेप्टाइडल ट्रांसफरेज ट्रांसफ़र कर देगा अमाइनो एसिड को ए साइट पर, ठीक है। फिर थर्ड स्टेप के अंदर हमारा ट्रांसलोकेशन है ऑफ राइबोसोम। इसके अंदर क्या होगा कि अब राइबोसोम आगे मूव करना स्टार्ट करेगा इधर डायरेक्शन में, ठीक है ना। जब ये आगे मूव करना स्टार्ट करेगा तो इसे कोई एंजाइम तो करवाएगा इस काम को, ठीक है, उस एंजाइम का नाम है हमारा ट्रांसलोकेज। यहाँ पर इसे एक एनर्जी की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पर है हमारा GTP, ठीक है। तो ये हमारा हो गया एलोंगेशन के अंदर लास्ट स्टेप, थर्ड स्टेप।
फिर आता है हमारा टर्मिनेशन। एलोंगेशन खत्म हुआ, अब आता है टर्मिनेशन। टर्मिनेशन के अंदर आपकी जो पूरी पॉलीपेप्टाइड की चैन है वो बनकर तैयार, और लास्ट में ये क्योंकि लास्ट स्टेप है तो यहाँ पे क्या होगा, जो हमारी ए साइट है उस पर हमारा रिलीज फैक्टर आ जाएगा। रिलीज फैक्टर आने के बाद क्या होगा कि ये सारी चीज़ें अलग अलग हो जाएंगी, ठीक है, और यहाँ पर भी एक GTP use हो जाएगी। ये सारी पॉलीपेप्टाइड अलग हो जाएगा, राइबोसोम्स अलग हो जाएंगे और mRNA अलग हो जाएगा। तो यहाँ पर पूरी translation process का एंड हो जाएगा और आपका जो प्रोटीन बनाना था वो बनकर तैयार, ठीक है। इसके बाद मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करता हूँ। सबसे पहले आता है हमारे एक टर्म जिसे हम बोलते हैं translation एम्प्लीफिकेशन। ये मेनली हमारा प्रोकैरियोट्स के अंदर होता है, बट दोनों के अंदर प्रेजेंट होता है, यूकैरियोट और प्रोकैरियोट्स दोनों के अंदर प्रेजेंट होता है, बट मेनली किसके अंदर होता है, प्रोकैरियोट्स के अंदर होता है। एक्चुअली देखिए translation एम्प्लीफिकेशन के अंदर होता क्या है कि जो आपका mRNA है उससे बहुत सारे राइबोसोम्स एक बारी में अटैच्ड हो जाते हैं। अटैच होने के बाद वो अपनी translation process को स्टार्ट कर देते हैं और पॉलीपेप्टाइड जो है उसे बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो इसी जो प्रोसेस है इसे हम बोलते हैं translation एम्प्लीफिकेशन, ठीक है। मतलब एक ही बारी में बहुत सारा आपका प्रोटीन बन रहा है एक ही mRNA से। और अब इस पूरी बॉडी को, मतलब कि एक mRNA से आपके बहुत सारे राइबोसोम्स जुड़े हुए हों, इस बॉडी को हम बोलेंगे पॉलीसोम, पॉलीराइबोसोम या फिर अर्गोसोम, ठीक है, many ribosome on one mRNA। और ये आपका NEET 2018 का भी क्वेश्चन था। इसके बाद मैं बात करता हूँ एनर्जेटिक्स की। एनर्जेटिक्स के अंदर आपको याद रखना है कि यहाँ पर 3 एनर्जी के मॉलिक्यूल यूज़ हुए हैं, ठीक है, एक ATP का और 2 GTP के। मैं बताता हूँ कौन सा कहाँ पर यूज़ हुआ है। पहला ATP का मॉलिक्यूल यूज़ हुआ था activation of the amino acid के लिए। दूसरा हमारा एक GTP का मॉलिक्यूल यूज़ हुआ था, वो था बाइंडिंग ऑफ tRNA, ठीक है, जब हमने ए साइड पे उसकी बाइंडिंग करी थी। फिर एक GTP molecule use हुआ था ट्रांसलोकेशन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे टोटल 3 यूज़ हो गए। अब मान लीजिए अगर क्वेश्चन ये अराइज होता है कि 30 अमाइनो एसिड का एक पॉलीपेप्टाइड है, ठीक है, तो 30 अमाइनो एसिड का जो लॉन्ग पॉलीपेप्टाइड है उसके अंदर हमारे कितने एनर्जी मॉलिक्यूल लगेंगे और वो कौन कौन से होंगे। तो इसके अंदर हमारा जो आंसर है वो है 90, ठीक है, क्योंकि एक के अंदर 3 लगते हैं और इसके अंदर हमारे 30 जो जाएंगे वो ATP हो जाएंगे और 60 हमारे GTP हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा जो कंप्लीट translation process था वो एंड होता है और हमने लास्ट में देखा कि हमने कैसे प्रोटीन बनाया, ठीक है, mRNA का यूज़ करके। Thanks for watching my video. If you like then please press the thumbs up and subscribe to Vet Study.